अगर आप भी बनना चाहते हैं, एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर, तो हम इस संपस करें नमस्कार, आप देख रहे हैं, SPNI News, मैं राशिद अली, ये जो खबर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये खबर बड़ी ही नाजुक है, और एक समुदाए से खास जोड़ी है, और उस समुदाए में इसको बहुत तरजी दी जाती है, और इस बहुत ही है, इस बात का ख्याल रखा जाता है, और ये बहुत ही एक बड़ा मुददा है एक समुदाए के लिए, लेकिन इसमें जब केंदर सरकार अगर हटशेप करती है, तो एक समुदाए ये कहता है कि आकिर इसमें तुम हमारे कानून में, या फिर हमारे समाज में हस्ट शेप क्यूं कर रहे हों लेकिन उस समुदाए की महिलाएं जब इससे पीडित होती है जब उन पर गुजरती है जब उन पर अत्याचार होते हैं तो आके वो किधर जाएं दोनों ही तरफ असमंजस की इस्तिती है ना इधर की कह सकते हैं कि आकिर इस मामले का निचोड क्या निकला जा सके मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ खबर की हो अब देख सकते हैं तीन तलाग के बाद हलाला बैन कराना चाहती है केंदर सरकार परतिबंद के लिए चुना यह रास्ता वो कौन सा रास्ता है कानून मंतराले के एक वरिष्ट पतिदिकारी ने बताया कि सरकार सुप्रीम कोर्ट में निका हलाला की प्रता का विरूत करेगी जब शीर्श अदालत आने वाले दिनों में इसकी कानूनी वैद्ता की प्रतार करेगी यह मैं आपको बताता हूं कि जब तीन तलाग के बाद हलाला बैन कर आना चाहती है सरकार जब तीन तलाग पर सरकार ने जो की कानून बनाए थे जो की फैसले सुनाए थे हाला कि उसको लेकर कुछ टीवी चैनलों में कुछ दो-चार महिलाई सामने आए थी और एक दूसरे को मिठाई खिला रही थी और मोती सरकार को धन्यवाद दे रही थी लेकिन बड़े समुदाई की ऐसी महिलाई थी बड़ी तादाद में ऐसी महिलाई थी जो इसका विरोध भी कर रही थी दोनों ही बाते देखनी जरूरी है कि समर्थन की गिंती में कितने है और विरोध की गिंती में कितने है दोनों ही बातों को हमें लेकर चलना चाहिए मैं आपको लेकर चलता हूँ ख़बर के हो केंदर सरकार इसलाम में तीन तलाग को खतम करने के बाद निकाल हलाला की प्रता पर रोक लगाने की कोशिश में है इस प्रता पर रोक के लिए भी सरकार कोट का सहरा ले रही है कानून मंतराले के एक वरिष्ट पद्धिकारी ने बताया कि सरकार सुप्रेम कोट में निकाल हलाला की प्रता का विरूद करेगी जब शीर्ष अदालत आने वाले दिनों में इसकी कानूरी वैद तकी परतार करेगी निकाह हलाला मुसल्मानों में वह प्रता है आप ध्यान से देखेगा कि आखिर क्या प्रता है और क्या इसका चलना है और क्या इसके फाइदे हैं और क्या इसके नुकसान है निकाहलाला मुसल्मानों में वह परता है जो समुदाए के किसी व्यक्ति को अपनी तलाक शुदा पतनी से फिर से शादी करने की इसाज़त देता है मंतराले के दिकारी ने कहा कि सरकार का मानना है कि यह परता लेंगिक नियाय यानि कि जैंडर जस्टिस के सिधानतों के खिलाफ है और उसने इस मुद्दे पर शीर्ज कोट में अपना रुख स्पष्ट कर दिया है बात करते हैं हाला कि सुप्रेम कोट ने तब सिर्फ फौरी यानि कि तीन तलाग के मुद्दे पर सुनवाई करने का फैसला किया था फैसला किया था मार्च में सुप्रीम कोर्ट ने निखा हलाला और बहुविवा प्रथा पर केंद्र को नोटिस जारी किया था अधिकारी ने कहा कि सरकार का रुक एक जैसा है भारत सरकार इस प्रता की खिलाफ है यह सुप्रिम कोर्ट में प्रदशित होगा यानि कि अधिकारी ने साफ कहा है कि सरकार का रुक एक जैसा है भारत सरकार इस प्रता के खिलाफ है एक समुदाय कि यह प्रता है और भारत सरका उसके खिलाफ है यह सुप्रिम कोर्ट में प्रदशित होगा शीर्ज कोर्ट ने पिछले साल तीन तलाग की प्रता को आसावैदानिक गोशित कर दिया सरकार तीन तलाग को एक दंडनी अपराद बनाने के लिए बाद में विधायक लेकर आई लोग सबाने यह विधायक पारित कर दिया और अब यह राज्य सभा में लंबित है यह तीन तलाग को अवैद बनाता है और पती के लिए तीन साल तक की कैद की सजा का प्रावधान करत है कि मसवादा कानून के तहट तीन तला किसी भी रूप में मौखिक लिखित या एमेल एसमेस और वटसेप साइध इलेक्ट्रोनिक तरीके में अभैद और आमान नय होगा यानि कि मैं आपको दुबारा दिखाता हूं कि आखिर इसमें जो कागजी है वही कारवाई अगर आप वर्टसेप से तलाग दे दिया फोन से तलाग दे दिया वह सब जुर्म के आदार में होगा या देख सकते हैं मसवादा कानून के तहट तीन तलाग किसी भी रूप में मौखित लिखित या एमेल एसमेस और वर्टसेप साहित इलेक्ट्रोनिक तरीके से अवहद औ और अमानने होगा निका हलाला की कानूनी वैद्था कि अब सुप्रेम कोट जो की पड़ताल करेगा कोट की एक सविधान फीट इस प्रथा की वैद्था को चुनौती देने वाले चार याचिकाओं पर सुनवाई करेगी अब बताते हैं आपको हलाला के बारे में अगर के तहट एक वैक्ति अपनी पूर्व पत्नी से तब तक शाद दोबारा शादी नहीं कर सकता जब तक वह महिला किसी अन्य पुरुष से शादी कर उससे शारिरिक संबंद नहीं बना लेती और फिर उससे तलाक लेकर अलग रहने की अब्दी इद्दत पूरी नहीं कर लेती जानि कि अगर किसी का तलाक हो गया है पती पत्नी के बीच तलाक हो गया है और अब पती उससे दुबारा शादी करना चाता है अपनी पूर पत्नी से तो उस पूर पत्नी को पहले किसी और मद्द से शादी करनी होगी और उसके साथ उसे पती पत्नी की तरह रहना होगा और उसके बाद उसे तलाग देना होगा और फिर अपने पहले पती के पास वापस आना होगा अब मैं आपको दोबारा इस मामले में लेकर चलता हूँ कि आखिर ये मामला अलग अलग कैसा है और क्या इस मामले में ले है और आखिर क्या इस मामले में जो की हो सकता है कानून मंतराले के व्रश्प दिकारी ने जो कि बताया सरकार उच्टम नियालों में निखा हलाला की प्रता का वरूत करेगी कि निखा हलाला मुसल्मानों में वह परता है जो समुधाय की किसी वैक्ति को अपनी तलाख शुदा पत्नी से फिर्श्प से शादी करने की इसाज़त देता है हाँ मंदराले के दिकारी ने बताया कि सरकार का माना एक यह परता लिगिंग नियाए जेंटर के जितांतों के खिलाफ और इसमे इस मुद्ए पर शीर्ष नियालों में अपना रुखपष्ट कर दिया था हलाकि शीर्ष ने ने तब तक सिर्ष तीन तलाख के मुद्धे पर सुनवाई करने का फैसला किया जबकि निकाहला और बहु विवा पत्था पर अलग से विचार करने का फैसला किया था लेकिन अब देखने लोग्त दैया strategies नहीं पर चोटी से बात दो पर टलाख दे दिया ये भी कोई तरक नहीं लेकिन फोन पर तलाख देने के मामले सामने अब जिसमें सरकार ने इस मामले को को पैळिता और पीडितां को राहत दी और आपने ट姵े चैनल नीई चैनल हो पे भी देखा होगा और कैसे अगर पती पतनी है और उनके बीच तलाक हो गया है तो अगर पती को अपनी तलाक शुदा पतनी से दोबारा शादी करनी है तो वो कैसे एक प्रोसीजर अपनाता है कि इसकी एक लंबी चीन होती है कि कैसे उसे दूसरे महज से शादी करनी होगी उसके साथ पती पतनी प्रता लेकिन अगर महिलाएं न्यूस चैनलों पर एक दूसरे को मिठाई भी खिलाती हैं वो चंद महिलाएं और एक तरफ दूसरी महिलाएं भी ऐसी हैं दूसरी बहुत सी महिलाएं ऐसी हैं जो कि खुजुम में दिखती हैं भीड में दिखती हैं जो कहती हैं कि हमारे शर्य तरफ उनकी शरियत है एक तरफ किंद्र सरकार है तो दूसरी तरफ एक समाज है और अब आखिर इसमें क्या कहा जाए और आखिर इसमें क्या निचोड़ निकाला जाए क्योंकि बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है बहुत ही नाजुक मुद्दा है जिससे लोगों की आस्ता है लोगों का समाज जुड़ा है तो वहीं दूसरी और जुड़ा है तो फिडिताओं का दर जुड़ा है लेकिन इसके बीट सवाल उड़ता है कि इनके मुद्धों के अलावा और भी ऐसे मुद्ध हैं जिन पर सरकार को दियान देना चाहिए जिन पर सरकार केवल एक ही समाज की महिलाओं की नहीं बलकि अगर तमाम समाज की महिलाओं की फिकर करेगा तो जादा सही रहेगा एक सम महिलाएं जब सरकार इस फैसले को उठाती है तो ये भी आरूप लगता है कि सरकार ये केवल अपना वोर्ट बैंक पढ़ाने के लिए कि बात उठती है तो तमाम मुद्दों को देखना चाहिए तमाम मुद्दे गिरते हैं तमाम इनमें एंगलों को देखते हैं लेकिन सवाल उठता है कि अगर फिकर है सरकार तो केवल एक समाज की नहीं बलकि सारे देश की महिलाओं की वो पीडा को समझे सारे देश की महिलाओं का दर्द समझे ना सिर्फ बजाए एक समुदाए की महिलाओं का तो अब देखते हैं इस मामले में आगे क्या होता है और क्या नेचोड निकलता है तब तक कि लिए दीजिए इजाज़त नमस्कार स्टार्टो ने कर्यर विफ अजाखे ज़िए